हेलो फ्रेंड्स मैं पिंक के आज में लेके आई हूँ टीवाइपी कॉम एक्जाम फोर सावित्री बाइफुले कुले उनिवर्सिटी एक्जामिनेशन ऑफ ऑक्टोंबर नौहेंबर डिसेंबर टू थाउजन फ्रेंटी टू आपको यहां इंस्ट्रक्शन पढ़नी होगी इ हुई है यह सब इंस्ट्रक्शन पढ़ लो और इसका स्क्रीन शॉर्ट भी ले सकते हो उसके बाद आपका पेपर टेन से शुरू हो जाएगा टेन से उसका टाइम है टेन एम टू तो ट्वेल थर्टी पीम तो का आपका पेपर से मिस्टर फाय का तो उसमें पहला पेपर है बिजनिस रेगुलेटरी फ्रेमवर्क वहन इलेवन को आड्वांस अक्काउन्टिंग का पेपर है त्वेल को इंडियन एंड ग्लोबल इक्लोबल इकलोमिक प्रेवलिक्ट वो आपका इंडियन तो आपका इंटर्णाशनल होगा तो इंटर्णाशनल इशके बाद 13 देट क को audit and taxation का पेपर हैं उसके बाद 14 को business admission होगा जिसका जो additional paper है वो है इसमें दिया हुआ है जिसका banking होगा business law and practice होगा cost and work accounting होगा तो यह सब आपको दी हुए जो आपका additional paper है वो 14 को होगा उसके बाद 16 को जो additional 2 है वो paper होगा जैसे की business administration 3, banking and finance 3, business law and practice 3, cost and work accounting 3, corporations and ruler development जैसे उसके बाद 16 को और भी paper है जैसे की additional subject हो उसके 17 को computer application, tax process practice यह सब दी हुए है आपके 6 subject होते है जिस faculty ने जैसे जैसे आपको subject provide के additional आपने जो paper लिया हुआ है वो paper होगा उसके बाद 18 को भी है उसके बाद semester 6 जो आप आप होंगे तो उसका paper paper 10 से ही शुरू होगा उसका time 2 p.m. to 4.30 p.m. है 14 को जो additional subject है वो होगा यह सब additional subject का है जिसे आपका subject है additional वो 14 को फे 16 को फिर से additional subject और 17 को यह से 17 देट तक आपका additional subject वो 17 देट तक आपके paper आएंगे semester 6 के और semester 5 के 18 देट तक आएंगे आपका semester अब को सचर रहा है उसका उसको डिपेंड करता है ओके फ्रेंड्स थैंक्यू पर वाच्चिंग वीडियों